सिंपल और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए बने रहें मेरे चैनल Aflatoon Zaika पर। सिर्फ जायका नहीं, जज्बात भी।
Welcome friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ chicken pakora की रेसिपी। बहुत ही चटपटा, टेस्टी और बनाने में बहुत आसान। तो चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं। आप इसे इफ्तार में ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा इंशाल्लाह, और बच्चे इसे बहुत शौक़ से खाएंगे। तो बोनलेस चिकन मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम। आप थाई के भी पीसेस ले सकते हैं या फिर ब्रेस्ट पीसेस। सबसे पहले नमक ऐड कर लेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग। एक टीस्पून अदरक का पेस्ट और एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे हम। चिकन को हमें क्यूब्स में कट कर लेना है। रेड चिली पाउडर वन टीस्पून, काली मिर्च का पाउडर वन टीस्पून और गरम मसाला पाउडर हाफ टी स्पून हम ऐड कर लेंगे। लाल मिर्च का पाउडर आप अपने टेस्ट के हिसाब से बढ़ा भी सकते हैं। अब भुने हुए ज़ीरे का पाउडर है हाफ टी स्पून और भुना हुआ धनिया पाउडर। धनिया को हाथों से मैंने क्रश कर लिया है भुन के, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है इसमें जब साबुत धनिया मुंह में आता है तो। अब एक लेमन का जूस इसमें हम ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड कर लेंगे हम। हरा धनिया, हरी मिर्च बिल्कुल बारीक काटा हुआ और ये करी पत्ता, उसे भी बिल्कुल बारीक काट के, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आप करी पत्ता ना ऐड करना चाहें तो थोड़ा कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं, मगर करी पत्ता से फ्लेवर इसका बहुत ही अच्छा आता है। बाइंडिंग के लिए हम इसमें तीन से चार टेबल स्पून बेसन लेंगे और दो से तीन टेबल स्पून चावल का आटा। चावल का आटा से बहुत ही कुरकुरा होता है। अगर चावल का आटा ना हो तो आप कॉर्नफ्लावर भी ऐड कर सकते हैं, मगर चावल के आटे से बहुत क्रिस्पी और बहुत टेस्टी होता है ये। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले हम हाथों से। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी मिलाकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि बाइंडिंग इसमें कोट हो जाए अच्छे से। थोड़ा थोड़ा पानी आप ऐड करें, एक साथ पानी पूरा ना मिलाएं। थोड़ा सा ऑयल डालकर इसे हम एक घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। चिकन है इसलिए हम मैरिनेट कर रहे हैं ताकि थोड़ा सा अंदर तक मसाले कोट हो जाएं और ये गल भी जाए। और जब फ्राई करना हो उससे पहले हम थोड़ा सा food colour, just for colour, अगर आप ना ऐड करना चाहें तो कोई इशू नहीं है। थोड़ा सा फूड कलर मैंने ऐड किया, ऑरेंज फूड कलर। अब हम तेल को पहले हाई फ्लेम पर गर्म कर लेंगे, फिर मीडियम फ्लेम पर एक एक पीसेस डाल के इसे फ्राई कर लेंगे हम। जब पीसेस आप ऐड करें तो अच्छे से इसे कोट कर लें चारों तरफ से। फिर पाँच मिनट एक तरफ पकाने के बाद फिर फ्लिप कर देंगे हम और दूसरी तरफ से भी अच्छे से कुक कर लेंगे।
पीसेस बहुत जल्दी गल जाते हैं क्योंकि हमने मैरिनेट भी करके रखा था कुछ देर, और फ्राई होते होते बोनलेस पीसेस हैं इसलिए आराम से गल भी जाते हैं। बहुत ही आसान है इसे बनाना, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और बहुत टेस्टी भी लगता है। chicken pakora फ्राई हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेंगे। चावल के आटे की वजह से ये बहुत क्रिस्पी होते हैं। आप इसकी आवाज़ सुनिए। होप आपको रेसिपी पसंद आई होगी, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाना भी बहुत आसान है, आप चाहें तो मैरिनेट करके रख सकते हैं, दूसरे तीसरे दिन भी इसे अच्छे से फ्राई करके खा सकते हैं। थोड़ी सी हरी मिर्च मैंने फ्राई कर ली है साथ में खाने के लिए, टेस्टी लगता है ये। आप अपनी पसंद की चटनी के साथ, हरी चटनी या फिर केचप के साथ इसे एंजॉय करें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को हिट कर दें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। Thanks for Watching.